नमस्कार, आज हम लोग एनाटमी में डिसकस करेंगे इंग्वाइनल कैनाल के बारे में इंग्वाइनल कैनाल पर बेस्ट एक पहले ही हम लेक्चर डिसकस कर चुके हैं यहाँ पर हम जादा specific होते हुए उन्हें structures की बात करेंगे जो inguinal canal से होकर के गुजरती है तो यहाँ पर हमारा target है उन्हें structures के बारे में चानने का जो की inguinal canal से होकर के गुजरती है यहाँ पर याद रखिएगा, इंग्वाइनल कैनाल से होकर की गुजरने वाली स्ट्रक्चर्स दो पार्ट्स में डिवाइट किया सकती हैं, उन्हें स्ट्रक्चर्स को दो पार्ट्स में डिवाइट कर सकते हैं, एक पार्शल और दूसरा इंटायर, वो स्ट्रक्चर जो पार काफी important है हमारे लिए वो है मेल में spermatic card जो इसके posterior side से enter करती है यानि deep inguinal ring से enter करके superficial inguinal ring वाले रास्ते से बाहर निकलती है तो यहाँ पर हम समझने का प्रयास करेंगे deep inguinal ring से होकर की गुजरने वाला spermatic card और फिर हम आगे बात करेंगे spermatic card के भीतर क्या होता है उसको तो यहाँ पर आप समझ लीजे spermatic card male में और female में round ligaments inguinal canal से होकर की गुजरते हैं female में round ligament याद रखेगा इसके अलावा यहाँ पर एक partial structure जो इससे होकर की गुजरती है जो इसके deep inguinal ring से न गुजर करके beach से गुजरती है यहाँ से वो गुजरती है वो ileo inguinal nerve के बारे में भी हमारी जानकारी बहुत asposed होनी चाहिए आप इस image में भी देख सकते हैं deep या internal inguinal ring से होकर की गुजरती हुई यह spermatic card है हम इस spermatic card के बारे में बाद में विस्तार से चर्चा करेंगे लेकिन आपको समझना होगा कि यह इसके entire path में पाई जाती है male की काफी important structure है spermatic card और यहाँ पर partial inguinal canal से होकर की गुजरने वाली एक nerve है ileo inguinal nerve उस ileo inguinal nerve के बारे में आप समझ लें वो deep inguinal ring से नहीं enter करता है वो भी इच के रास्ते से enter करता है और superficial inguinal ring से होकर के बाहर निकलता है तो इस image में आप ileo inguinal nerve के course को देख सकते हैं यहाँ पर आप appreciate कर सकते हैं इसके course को यह है ileo inguinal nerve का course जिसको हम यहाँ पर आपको इस साथ discuss करना चाहते हैं यह है ileo inguinal nerve जो की deep inguinal ring से होकर के नहीं गुजरती है तो चलिए जित्ती बातों को हम लोग ने पढ़ा उसको अब discuss कर लेते हैं entire course से होकर के गुजरने वाले structure male में कौन सी है spermatic card और female में कौन सी है round ligament यह round ligament और spermatic card कहां से होकर के गुजरती हैं inguinal canal से यह inguinal canal spermatic card जो की male में होता है यह from the testis to the abdomen यह एक connection तयार करता है जिसके रास्ते से spermatic card यहां से गुजरता है इसमें आप चीज़े देखेंगे कि यहां पर जो main contents है वो abdomen से testis की और और कुछ जो venus drainage होती है वो testis से abdomen की और वो सारी चीज़ें भी हम आगे आपके साथ discuss करेंगे same female में आप देखेंगे round ligament का importance जो की uterus से labium measures तक एक ligamentous structure होती है इसके बाद जो partial structure हमने आपको बताया था partial structure आपको याद रखना है ileo inguinal nerve यह इसके पूरे path से नहीं गुजरता है यह actual में side से enter करता है inguinal canal में और उसके बाद यह superficial inguinal ring से होकर के बाहर निकलता है यह inguinal region के nerve supply का एक खास हिस्सा है तो इसलिए काफी important है इसके बाद अब हम चर्चा करेंगे spermatic card के contents के बारे में spermatic card के contents कौन-कौन से हैं उनके बारे में अब हम चर्चा करेंगे याद रखेगा spermatic card के contents को वैसे in general देखा जाए तो काफी typical लगता है याद करने में लेकिन इसको हम एक trick से याद कर सकते हैं याद रखेगा इसमें three arteries, three veins, three facial covering, three nerves and three other structures तो याद रखेगा यहाँ पर three covering से हम अपनी बात को start कर रहे हैं याद रखेगा यहाँ पर three covering कौन-कौन सी है external spermatic fascia, internal spermatic fascia और cremastric fascia आप जो यहाँ पर देख रहे हैं इसको number wise count करने का प्रयास करेंगे तो आप देखेंगे number one, number two, number three तो यहाँ पर three fascia आपको देख रहे हैं यहाँ पर याद करने का तरीका क्या हो सकता है तो सबसे भीतर की जो covering होती है जिसे हम internal spermatic fascia कहते हैं उसके भीतर की structures को अब हम देखने की कोशिश करेंगे और वहाँ से हम अपने concept को clear करने का प्रयास करेंगे तो यहाँ पर आपको जानकारी है कि spermatic fascia में जो सबसे deepest layer है वहाँ से हम बात करेंगे तो deepest layer है internal spermatic fascia जिसके भीतर दो बड़े structures पाये जाएंगे ductus difference और testis के लिए जो important structure होती है वो यहाँ से होकर की गुजरेंगी तो यह जो अभी मैं आपको बना रहा हूँ यह सबसे deep fascia है जिसको हम internal spermatic fascia कहते हैं इसके भीतर कौन सा structure है ductus difference आप बात समझें यह है ductus difference और यहीं से एक और structure गुजर रही है जो कि testis के लिए काफी important होगी testis की जो भी blood supply होगी वो इसी internal spermatic fascia से होकर की गुजरेगी तो आप समझ सकते हैं ductus difference अपने आप में काफी important है तो इसके लिए जो भी arterial supply होगी वो और जो इसकी venus drainage होगी वो भी यहीं से होकर की गुजरेगी तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा नाम उपर नीचे हो गये हैं इसको थोड़ा सा आप correct करेंगे तो ज़्यादा बहतर रहेगा आप यहाँ पर नाम जो लिखा है मैंने आप उसको कुछ इस तरीके से रखेंगे कि ductus difference के लिए अपनी artery तो यहाँ होगी ही ductus difference के लिए अपनी artery जो होगी उसको artery to ductus difference कहेंगे इसका अपना venus drainage भी होगा और testis के लिए testicular artery यहाँ से होकर के गुजरेगी तो यहाँ पर तमाम venus duplexus आपको नजर आ रहे हैं यह internal spermatic fascia के vital structures के लिए हैं वैसे तो इसे याद कर पाना काफी मुश्किल हो जाता है इसलिए मैंने कहा internal spermatic fascia के भीतर के structures को आप याद रखेगा यहाँ पर nerve के रूप में genitofemoral nerve की genital branch इसी internal spermatic fascia के भीतर होगी दो बड़े ही vital structures जो के testis के लिए जो supply होगी यह cremastric artery नहीं है यह cremastric artery बाहर होगा internal spermatic fascia से बाहर होगा यह चीज यहाँ पर थोड़ी से गलत बन गई है आप याद रखेगा यहाँ पर यह ductus difference की arterial supply है तो ductus difference के अपनी arterial supply, testis के arterial supply, इन दोनों ही structure के अपनी venus, drainage, pempeniform, plexuses के रूप में और genital branch of genitofemoral nerve यह चीजें internal spermatic fascia से होकर की गुजरेंगी तो आप यहाँ पर इतनी चीज़ों को देखने के अलामा एक और चीज़ देखेंगे processes vaginalis के remnants को भी तो यहाँ पर remnants of process vaginalis भी internal spermatic fascia के भीतर ही पाया जाएगा इसके बाद हम internal spermatic fascia से बाहर की outer covering पर जब बात करेंगे दो बड़े ही vital structure हैं एक है testis के लिए जो जा रही supply arterial supply testis की जिसके बारे मैंने आपको बताया था testis की जो भी venus drainage होगी testicular vein जो की पैंपनी form plexus के रूप में नज़र आएगा कुछ sympathetics होंगे और lymphatic channels भी यहाँ पर होंगे testis से related है नीचे क्यों आप देख रहे हैं मैंने आपको बताया था vast difference का part होगा तो vast difference के जो भी parts हो सकते हैं वो यहाँ पर आप देखेंगे और यहाँ पर arterial supply होगी vast difference की vast difference की venus drainage होगी उसके संबंधित जो lymphatics होंगे वो यहाँ पर होंगे और इसके अलामा processes vaginalis के parts यहाँ पर नज़र आएंगे तो process vaginalis के remnants क्या हैं इसके बारे हम आगे आपके साथ चर्चा करेंगे लेकिन याद रखिएगा internal spermatic fascia के भीतर यह हम सारे contents को अभी discuss किये हैं internal spermatic fascia, fascia transversalis से बनता है कैसे बनेगा इसको अभी मैं आपको justify करने का प्रयास करूँगा इसके बाद हम कुछ ऐसे structures के बारे में बात करेंगे जो internal spermatic fascia और cremastic fascia के बीच में पाया जाते हैं तो यहाँ पर देखे, आभी सिर्फ इतना समझ लिए cremastic fascia होती है और internal spermatic fascia होती है इसके बीच में जो structure पाया जाता है वो है, नाम से यह आप समझ सकते है cremastic fascia के भीतर क्या होगा cremastic artery होगी और cremastic vein होगा इसके अलामा आप देखेंगे genital branch of genitofemoral nerve जिसको कुछ इस image में यहाँ दिखाया गया है जबकि कुछ बुक्स में दिखाया जाता है कुछ बुक्स में इसको mention किया जाता है कि यह internal spermatic fascia के भीतर होता है तो cremastic fascia के भीतर क्या है? cremastic artery, cremastic vein और आप चाहें तो यह जैसा इस image में दिखाया यह genital branch of genitofemoral nerve को आप दिखा सकते हैं या फिर इसको आप अंदर भी कह सकते हैं खैर इस तरीके से हमने cover कर लिया cremastic fascia को cremastic fascia के बाहर आप देखेंगे external spermatic fascia कैसे याद करेंगे? तो आप देख सकते हैं सबसे बाहर है इसलिए external spermatic fascia है इसमें ileo inguinal nerve situated होता है तो आप क्या कहेंगे? ileo inguinal nerve की positioning कहां पर होती है? तो चलिए rule of nine को, sorry rule of three को या फिर pneumonics of three को यहाँ पर justify कर लेते हैं तो मैंने आपको बताया था three arteries हैं एक artery testis के लिए, दूसरी artery यहाँ पर vast difference के लिए और तीसरी artery cremastric artery है तो three arteries हो गई, veins भी इसी के corresponding होंगे यह three veins भी cover हो गए इसके बाद three facial covering है, यह बाद भी मैंने आपको बता दिया three nerves होते हैं, उसको यहाँ पर देख लीजे यहाँ पर एक nerve ileo inguinal, दूसरी nerve है genito femoral और तीसरी nerve है यहाँ पर जो sympathetic nerves around testis आपको देख रहे हैं यह तीसरी nerve है, तो इस तरीके से three nerves हमने आपको दिखा दिये three artery आपको दिखा दिया, three आपको veins दिखा दिये, three covering दिखा दिया इसके लावा three structures आपको नज़राते हैं और भी तो आप देख सकते हैं यहाँ पर vast difference है मैंने आपको बताया था process vaginalist यहाँ पर उसके remnants नज़राएंगे और lymphatics उसको भी आपको भूलना नहीं है तो जो बाते हम लोगों ने आपके साथ discuss किया उसको एक बार फिर से आप recall कर लें content क्या है spermatic cord का three arteries, three veins, three facial covering, three nerves और three other structures इसमें मैंने आपको बताया था था ना vast difference को याद रखना है, process vaginalist को याद करना है और जहाँ जहाँ appropriate lymphatics हैं, उनकी positioning को भी आपको structures में देखना है अब इसके बाद हम लोग समझने का प्रयास करेंगे कि spermatic cord जिस रास्ते से होकर के गुजरता है, वो inguinal canal बनता कैसे है तो उसके बारे में अब हम लोग चर्चा करेंगे, तो यहाँ पर हम यह जानने का प्रयास करेंगे कि actual में जो हमारे anterior abdominal wall की layering है, वो total eight की संख्या में है तो यहाँ पर उन सारी चीजों को आपको याद रखना है, मैंने आपको बताया कितने layers होंगे? eight layers, तो one, two, three, four, five, six, seven and eight कहां से शुरू होगा? तो आप देखेंगे सबसे बाहर होता है skin, उसके बाद superficial fascia, उसके बाद होता है external oblique, फिर internal oblique, उसके बाद transversus abdominis, फिर fascia transversalis, फिर extra peritonial tissue और उसके बाद होता है peritonial, sorry, parital layer of peritonium, तो इतने सारे layers, external abdominal wall की layers में count किये जाते हैं यहाँ पर उन सारी layering को हम count कर सकते हैं, number one, यहाँ पर आप skin को देख रहे हैं, उसके बाद superficial fascia है superficial fascia में आप देखेंगे दो तरीकी की fascia है, एक है fatty layer के रूप में, आप देख सकते हैं, fatty layer के रूप में है, यहाँ और इसकी जो fascia है उसको campers fascia कहते हैं तो ये दूसरी layer हो गई दूसरी layer में आप याद रखेगा एक तो है fatty layer के रूप में और दूसरी है membranous layer के रूप में तो दूसरे का 2A आप कह सकते हैं campers fascia और 2B होती है scarpa's fascia तो यहाँ पर superficial fascia के दो parts है superficial fascia के आप दो parts यहाँ पर देख सकते हैं नाम में भी लिखा हुआ है superficial fascia superficial fascia तो superficial fascia का जो बाहरी layer है वो है fatty layer और भीतरी layer जो है वो है membranous layer जिसको आप fibrous layer भी कह सकते हैं जिसका नवाम है scarpa's fascia तो second layer के रूप में हमने इसको count किया इसके बाद आपको three muscles नजराती है external oblique, internal oblique, transversus, abdominis तो total five layers हो गई इनको अलग करने के लिए deep fascia होती है उसे आपको count नहीं करना है बस muscles के बीच में deep fascia होंगी यह बात पता रहनी चाहिए वैसे याद किया तो skin फिर superficial fascia superficial fascia के बाद three muscles के layer उसके बाद यहाँ पर fascia transversalis के layer आप यहाँ पर देख सकते हैं यह है sixth layer fascia transversalis का आप यहाँ पर देखिए इसके बाद हम और पीछे की और जा रहे हैं तो यहाँ पर extra peritonial tissue आपको नज़र आएगा जो कि यहाँ fat के रूप में है यह seventh layer है आप यहाँ पर देख सकते हैं और उससे भी पीछे है eighth layer के रूप में parital peritonium तो हमने यहाँ पर याद रखना है fascia transversalis और external oblique muscles के बीच के कहानी को इसे के बीच जो track तयार होता है यहाँ से deep inguinal ring का formation आपको transversalis fascia और उसके बाद superficial जो आप inguinal ring को देखते हैं वो external oblique muscles के आस पास ही बनता है तो यहाँ पर इसके बीच के concepts को देखने के लिए याद रखेगा spermatic जो भी inguinal canal के बनने की प्रक्रिया होती है वो fascia transversalis से एक deeper यहाँ पर एक गढ़्धा बनते हुए सारे के सारे parts यहाँ पर गुजरते हैं यहाँ पर जो covering हम spermatic cord की देखते हैं वो actually वो inguinal canal से गुजरते समय spermatic cord की covering बनाने में मदद करते हैं तो आप देखेंगे जो spermatic cord है वो actual में यहाँ पर fascia transversalis के पार्ट से होकर के यह deeply enter करता है और यहाँ की जो भी layers होती हूँ उनको अपने साथ ले करके बाहर की और चलाता है तो इसी वज़ा से आप जब spermatic cord की three layerings को आप देखते हैं तो उसमें इनही के remnants या इनही के modified forms आपको देखने को मिलते हैं कैसे उसके बारे में अभी मैं आपके साथ चर्चा करूँगा अभी बस आप इतना समझ लें कि spermatic cord जब inguinal canal से होकर के गुजरता है तो spermatic cord की जो three layers होती हैं वो इनही की वज़ा से बनती हैं यहां पर आप देखेंगे सबसे बाहरी layer spermatic cord की external oblique muscle के eponeurosis से derived होती है तो external spermatic fascia actually external oblique muscle के eponeurosis से develop होती है जो सबसे भीतरी internal spermatic fascia होती है वो fascia transversalis के बदद से बनती है तो fascia transversalis के मदद से सबसे भीतरी layer बनी internal spermatic fascia बनी सबसे बाहरी external spermatic fascia external oblique muscle के eponeurosis से बनी और बीच के जो दो layers हैं बीच के दोनों layers एक साथ combined हो जाते हैं और यह cremastric fascia बनाते हैं तो जैसा कि मैंने आपको बताया था ना यह internal oblique और transversus abdominis यह जो दो muscular layer हैं यह मिलकर के cremastric fascia बनाते हैं आप imagine कर सकते हैं यह है fascia transversalis यहां से हो करके आप समझ सकते हैं जब कोई चीज गुजरेगा तो अपने साथ इन सारे layers को ले करके आगे बढ़ेगा और यही सारी चीजें ले करके नीचे की और उतरता है spermatic cord तो आप देखेंगे यह सारे remnants यहां पर इसके साथ गुजरते हुए चले जाते हैं तो आप इसी के बारे में देखेंगे यहां पर एक गढ़ा सा structure एक hollow structure तयार हो जाएगा जिसके साथ spermatic cord आगे के और बढ़ जाता है कैसे आगे बढ़ेगा उसको भी अब हम discuss करने की कोशिश करेंगे लेकिन आप याद रखिए जो spermatic fascia है वो कैसे बनी उसके कौन-कौन से layer कैसे derive हुए उनको देख लीजिए यहां पर सबसे बाहरी layer कैसे बना external oblique muscles के aponeurosis से ना कुश याद रहे तो बस पल याद रखिए external spermatic fascia external oblique muscles से फिर मैंने आपको बताया beach की जो cremastric fascia है वो external oblique के भीतर क्या होता है internal oblique internal oblique के भीतर क्या होता है transversus abdominis तो उन दोनों को मिला करके यह cremastric fascia बना तो बाहरी muscles फिर भीतर के दो muscles कवर हो गए अब इसके बाद हमारे पास बचेगा केवल और केवल fascia transversalis जो कि real में fascia है और वो सबसे भीतरी internal spermatic fascia बनाएगा तो fascia transversalis जबकि यहाँ पर cremastric fascia जिसको आप कह रहे हैं या external spermatic fascia कह रहे हैं यह muscles के मदद से बना है यह fascia transversalis के मदद से बना है यह तीनों लेयर हम लोगों ने समझा और यह कैसे बनते होंगे इसके बारे में आप imagine कर सकते हैं कि जब इसके रास्ते से spermatic card गुजरता है तो वो इन सारी layers को अपने साथ आगे ले करके चलता है तो यहाँ पर आपको connection समझ में आए inguinal canal का यहाँ पर आपको relationship समझ में आए inguinal canal से होकर के गुजरने वाले spermatic card का उसके layers कैसे बनते हैं उन चीजों को यहाँ पर हमने इन सभी layers का जिक्र है बने कैसे उसको एक बार फिर से हम चाहें तो recall कर सकते हैं यहाँ पर fascia transversalis पूरी की पूरी यहीं से dip होकर के आप समझ सकते हैं सबसे भीतर की layer बनेगी यहाँ पर internal oblique और transversus abdominis यह दोनों एक साथ combined हो जाएंगी और यह cramastric fascia बनाएंगी जो external oblique है यह external spermatic fascia बनाएगा इसके बारे में आपको मैंने बता दिया external spermatic fascia कहां बनेगा उसको बताया fascia transversalis क्या बनाएगा internal spermatic fascia बनाएगा और जो internal oblique और transversus abdominis muscles हैं वो क्या बनाएंगे मैंने आपको बताया था यह cramastric fascia बनाता है तो इस तरीके से जो भी covering है spermatic cord की उसको हम लोगों ने यहाँ पर आपके साथ justify किया spermatic cord के क्या contents हो सकते हैं उसके बारे में हम लोगों ने समझा तो एक basic जो भी informations थी उसको मैंने आपके साथ discuss किया इन सारे informations को याद रखेगा क्योंकि इन पर best objective questions बनते हैं